आज Diwali का मौका है और हमारे साथ IPS officer doctor Anshu Singla मौजूद हैं और अंशु सिंगला किसी परिचय की मोहताज नहीं है, ना केवल पुलिस में रहते हुए जो अपनी सेवाएं दे रही हैं, जिस तरह से चाहे खोरी का मामला हो या फिर अपने एरिया में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने की बात हो, उसके साथ साथ एक ख़ास चीज़ ऐसी है जिसके लिए डॉक्टर अंशु सिंगला और उनके हस्बैंड IPS ऑफिसर अर्पित जैन जाने जाते हैं। तो उन्हीं से बात करेंगे कि आखिर वो क्या मैसेजेस Diwali पर देना चाहते हैं और जिनके लिए वो इतना ज़्यादा शहर में चर्चित हैं, उनके लिए क्या शहरवासियों से अपील करना चाहती है। मैम, पंजाब केसरी टीवी में आपका स्वागत है। मैम, सबसे पहले तो Diwali किस तरह से सेलिब्रेट कर रहे हैं और एक अलग अंदाज में आज लोग आपको देख रहे हैं।
Thank you so much Pooja ji. तो Diwali का जो त्यौहार है वो बहुत शुभ है। हर रिलीजन में इसकी एक अलग महत्ता है और हिंदू रिलीजन में ये कहा जाता है कि जी श्री राम जो थे वो वापस आ गए थे, यानी कि राम राज्य की स्थापना उस दिन अयोध्या में हुई थी। तो राम राज्य का मतलब ये है कि सोशली, इन्वायरमेंटली हम हर तरह से प्रगति करें। तो मेरे ये तीन मैसेजेस जो मैंने प्रतिज्ञा ली है वो ये है कि सबसे पहला इन्वायरमेंट को वापस करने का कॉज़ है और उसमें हम पेड़ लगा रहे हैं, बल्कि पूरी नवरात्रि हमने पेड़ लगाए, 500 से ऊपर पेड़ लगाए। Starting from the first day of Navratri to Dussehra हमने पेड़ लगाए। इस वीकेंड दीपावली को भी हम दीपावली में सारी टीम मेरी ज्वाइन होके हम लोग ढेर सारे पेड़ लगाएंगे। नंबर टू, मैं ये कहती हूँ कि जो समाज की प्रगति है वो जो पीछे छूट जाता है या जो कमज़ोर है या जो बेज़ुबान है उससे जानी जाती है। तो मेरे हस्बैंड डॉक्टर अर्पित जैन जी और मैं दोनों ही हम लोग एनिमल लवर हैं और स्ट्रेस का काफ़ी ध्यान रखते हैं। तो इसी श्रृंखला में हम अपने पेट्स के साथ भी काफ़ी इंजॉय करेंगे। आप देख सकते हैं कि मेरी पेट ने अभी हमें इस इंटरव्यू में भी ज्वाइन कर लिया है। तो हम अपने जो अडॉप्टेड स्ट्रेज हैं या जो आसपास बंदर हैं उनकी फीडिंग करने जाएंगे, उस तरह का कुछ बेज़ुबानों के लिए करेंगे। और थर्ड, जो कि मैं हमेशा कहती हूँ कि रोज़ाना इम्पॉर्टेंट है कि जिस तरह आप घरों की सफाई करते हैं उस तरह अपने मन की भी सफाई करिए। छोटी छोटी मन में कोई दुविधा हो, कोई शंका हो, कोई द्वेष हो, उसको आप पूरी तरह से मिटा दीजिए, क्योंकि यही रियली में आपको हैप्पीनेस देगा। तो यही मेरे तीन मैसेजेस हैं। Stay safe, stay happy and have an environmental friendly Diwali. Thank you.
Ma'am, वैसे तो Haryana गवर्नमेंट ने जो क्रैकर्स जो है पटाखे बैन कर दिए हैं और इस वक्त स्ट्रे डॉग्स की हम बात कर रहे हैं और जो एनिमल्स हैं बहुत उस शोर से घबरा जाते हैं। अभी भी लोग जो है ग्रीन क्रैकर्स कुछ लोग यूज़ कर रहे हैं, लेकिन कई लोग ऐसे हैं, खासकर बच्चे भी कई बार वो शरारत करते हैं या परेशान करने की कोशिश करते हैं, उनसे क्या एक अपील आप करना चाहेंगे?
मैं दो चीज़ें इसमें आपको कहना चाहूँगी आपके माध्यम से। नंबर वन, ग्रीन क्रैकर्स भी Faridabad में परमिटेड नहीं है। तो नंबर वन, अगर आपने क्रैकर्स का इस तरह का कोई यूज़ किया तो आप लॉ को वायलेट करेंगे, और अगर लॉ को वायलेट करेंगे डेफिनेटली हम आपके अगेंस्ट प्रोसीडिंग्स करेंगे। डिज़ास्टर मैनेजमेंट के एक्ट के अंदर धारा 144 भी अंडर पावर है, तो हम आप बहुत स्ट्रॉन्ग एक्शन लेंगे। नंबर टू, मैं ये हमेशा कहती हूँ कि जो बच्चे हैं वो तो रिफ्लेक्शन है पेरेंट्स की अपब्रिंगिंग का। अगर हम एक सेंसिटाइज समाज बनाना चाहते हैं तो मुझे लगता है पेरेंट्स को रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए, और मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप जो इन्हें शरारतें आज सिखा रहे हैं, जिस तरह का डिविएशन सिखा रहे हैं, वही ये फ्यूचर में बनेंगे। फिर वही बच्चे हैं जो आगे जाके माँ बाप की रिस्पेक्ट नहीं करते, क्योंकि जो इतनी सहाय या उसकी रिस्क गार्ड नहीं करता वो ज़िंदगी में कुछ नहीं कर सकता। और अगर कोई बेज़ुबान की या असहाय है, चाहे वो बच्चे हों, चाहे वो बूढ़े हों, चाहे वो बेज़ुबान जानवर हों, उन सब की हेल्प करेगा तो ज़रूर। तो यही मैं कहूँगी कि आप थोड़ा सेंसिटाइज बनिए। ये भी, ये प्यारे प्यारे जो इनको भी हम बच्चे ही बोलते हैं, जो जानवर होते हैं हमारे, ये भी समाज का हिस्सा है।
हम्म। मैम, वैसे तो फीमेल्स के लिए आज भी हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हैं, काम करना बहुत चैलेंजिंग है और आप महिला पुलिसकर्मी हैं और बहुत सारी लड़कियां, युवतियां ऐसी होंगी जो महिला पुलिस में जाना चाहती हैं लेकिन कई चुनौतियों से डरती हैं। तो एक महिला पुलिसकर्मी के तौर पर और बड़े ओहदे पर पहुंचने तक कुछ ऐसा लगा कि चुनौतियां हैं और अभी भी समाज को कुछ बदलने की ज़रूरत है, और क्या एक मैसेज देना चाहेंगी जो चाहती हैं कि डटकर कि हाँ भाई हम भी जो है पुलिस पर हमारा भी हक है, हम भी महिला पुलिस में शामिल हो सकते हैं?
मैं आपसे दो बातें कहना चाहूँगी इसमें। मेरे को मेरी अपब्रिंगिंग ने इस चीज़ पे बिल्कुल कन्विंस कर दिया है कि समाज के दो हिस्से होते हैं, एक है मैन, दूसरा वुमेन बिल्कुल नहीं है, वो सुपरमैन है। तो आप लोग सुपरमैन हैं, आप समाज का वो हिस्सा हैं जो फिज़िकली, मेंटली, इमोशनली हर एस्पेक्ट से स्ट्रॉन्गर हैं। तो इसमें चैलेंज जो है ना, वो चुनौती उसको आती है जो कुछ करेगा। कहते हैं गिरते हैं वही जो घोड़े पे चढ़ेंगे वही गिरेंगे, जो घुटनों के बल पे चढ़ रहे हैं वो तो गिर ही नहीं सकते।
बिल्कुल।
तो आपको बिल्कुल चैलेंजेस को अप फ्रंट लेना चाहिए, उसी से ही आपको अचीवमेंट्स मिलती हैं। और सेकंड चीज़, कई लोगों को ये बहुत बड़ी गलतफहमी है कि पुलिस जो है वो पता नहीं महिलाओं के लिए है या नहीं है। घर में जो सबसे रिस्पॉन्सिबिलिटी की जॉब है, एक बच्चा जो बिल्कुल नवजात शिशु होता है वो महिला को दी जाती है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा समझदार होती है, ज़्यादा स्टेमिना कैरी करती है। इसी तरह से पुलिस में जितने भी लोग आते हैं वो डिस्ट्रेस में, प्रॉब्लम में आते हैं, तो उसकी ज़िम्मेवारी एक माँ का जो रोल निभाती है एक महिला, या जो एक बहन का रोल निभाती है जो कि ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है, ज़्यादा केयरिंग है, तो पुलिस को ज़्यादा केयरिंग, ज़्यादा सेंसिटिव लोगों की ज़रूरत है। इसलिए पुलिस की जॉब तो पक्का वन थाउज़ेंड परसेंट महिलाओं के लिए फिट है।
जी बिल्कुल। और मैम, Haryana पुलिस का एक अपना ठेठ अंदाज़ है, तो उसे लेकर क्योंकि आप आ, कभी जब शुरुआत थी तो लगा कि ये मैं कहाँ आ गई यहाँ इतनी अक्खड़ बोली और हर कोई Haryana पुलिस की आवाज़ से ही लोग डर जाते हैं।
हम तो एक ही बात कहते हैं, डरे वो जो गलत करें और जो बाकी के हैं वो तो प्रेम ही करें। तो बोली का जो है बेसिकली भावना जो है वो इम्पोर्टेंट है। तो हमें तो हमेशा जो अपने स्टाफ हैं उनकी ठेठ बोली में भी हमने प्रेम ही ढूंढा।
जी बिल्कुल, देखिए यही सकारात्मकता होती है जो IPS officer doctor Anshu Singla ने कहा है। Diwali पर एक बहुत सुंदर संदेश दिया है कि जिस तरह से आप घर की सफाई करते हैं उसी तरह से इस Diwali पर अपने मन की सफाई ज़रूर करें, बेज़ुबानों का ख्याल रखें और साथ-साथ महिला शक्ति को भी एक उत्साहित करने वाली बात कही है कि कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो महिलाएं नहीं कर सकती और जो ज़्यादा जिम्मेवारी की चीज़ होती है उसी के लिए भगवान ने नियामत बख्शी है नारी शक्ति को, और यही कारण है कि आज महिलाएं अपना हर क्षेत्र में दबदबा बनाए हुए हैं। Faridabad से पूजा शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।